नमस्कार दोस्तों, मैं गोपाल शर्मा एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Shiksha Vidhi पर। जो हमने एक हज़ार क्वेश्चनों की सीरीज स्टार्ट की थी उसके दो पार्ट हो चुके हैं। आज हम उसका थर्ड पार्ट करेंगे और इसमें भी हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। इनमें सबसे पहला क्वेश्चन है कि दीनबंधु छोटूराम तापीय विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो यह है यमुनानगर जिले में। दीनबंधु छोटूराम तापीय विद्युत परियोजना कहाँ पर स्थित है? तो वो है यमुनानगर जिले में। इसके बाद देश का पहला सीएफएल गांव कौन सा है? तो वह है बिनोला। और यह किस जिले में है? यह है रेवाड़ी जिले में। हरियाणा का पहला आकाशवाणी केंद्र कब और कहाँ शुरू हुआ था? तो ये हुआ था आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को रोहतक जिले में। हरियाणा का पहला आकाशवाणी केंद्र कब और कहाँ शुरू हुआ था? तो ये हुआ था आठ मई उन्नीस सौ छिहत्तर को रोहतक जिले में। इसके बाद है भूतों का मंदिर कहाँ पर है? तो ये भिवानी जिले में। भूतों का मंदिर कहाँ पर है? तो ये भिवानी जिले में। और मंदिरों के अधिक होने के कारण भी हरियाणा की छोटी काशी भिवानी जिले को कहा जाता है। लेडी हेली हॉस्पिटल की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी सेठ छाजूराम ने। लेडी हेली हॉस्पिटल की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी सेठ छाजूराम ने। कपिल मुनि का संबंध किस शहर से है? तो वो है कलायत से। कपिल मुनि का संबंध किस शहर से है? तो वो है कलायत से। उन्नीस सौ उन्नीस में भिवानी में राष्ट्रीय उन्नीस सौ उन्नीस में भिवानी में कांग्रेस पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी नेकी राम शर्मा ने। उन्नीस सौ उन्नीस में भिवानी में कांग्रेस पार्टी की स्थापना किसने की थी? तो वो की थी नेकी राम शर्मा ने। किसे सिटी ऑफ वार हीरोज भी कहा जाता है? तो वो कहा जाता है भिवानी जिले को। किसे सिटी ऑफ वार हीरोज भी कहा जाता है? तो वो कहा जाता है भिवानी जिले को। हरियाणा में प्रथम फेज में कितनी मंडियों को ई नाम से जोड़ा जाएगा? तो वो जोड़ा जाएगा चौवन मंडियों को। हरियाणा में प्रथम फेज में कितनी मंडियों को ई नाम से जोड़ा जाएगा? तो वो जोड़ा जाएगा चौवन मंडियों को। हरियाणा में ऑपरेशन पायलट प्रोजेक्ट किस वर्ष शुरू हुआ था? तो ये हुआ था उन्नीस सौ चौरानवे में। और ये कहाँ से शुरू हुआ था? ये हुआ था गोहाना से। गाय पालन में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो वह है सिरसा जिला। गाय पालन में कौन सा जिला प्रथम स्थान पर है? तो वह सिरसा जिला।
कब तक प्रदेश के सभी गांवों में बिजली पहुंचा दी गई थी? तो पहुंचा दी गई थी नवंबर 26 नवंबर 1970 को। कब तक प्रदेश के सभी गांवों में बिजली पहुंचा दी गई थी? तो वो पहुंचा दी गई 26 नवंबर 1970 को चौधरी बंसीलाल द्वारा। इसके बाद है सिख पंथ को मानने वाले लोगों की सबसे अधिक संख्या किस जिले में है? तो वह है सिरसा जिले में। सिख पंथ को मानने वाले लोगों की सबसे अधिक संख्या किस जिले में है? तो वो सिरसा जिले में। हरियाणा साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो वह पंचकुला जिले में। हरियाणा साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वह पंचकुला जिले में। पंडित लक्ष्मीचंद के गुरु के रूप में किसकी प्रस्तुति की गई है? तो वो की गई मान सिंह की। पंडित लक्ष्मीचंद के गुरु के रूप में किसकी प्रस्तुति की गई है? तो वो की गई है मान सिंह की। महिला थानों का प्रबंधन किस त्यौहार से किया गया है? तो वो किया गया है रक्षाबंधन से। महिला थानों का प्रबंधन किस त्यौहार से किया गया है? तो वो किया गया है रक्षाबंधन से। अरावली गोल्फ मैदान हरियाणा के किस जिले में है? तो वह फरीदाबाद जिले में। अरावली का गोल्फ मैदान हरियाणा के किस जिले में है? तो वह फरीदाबाद जिले में। चांदराम का संबंध किस खेल से है? तो वह पैदल चाल से। चांदराम का संबंध किस खेल से है? तो वह पैदल चाल से। हरियाणा के हास्य कवि कौन है? तो वह है सुरेंद्र शर्मा। हरियाणा के हास्य कवि कौन है? तो वह सुरेंद्र शर्मा। सतलुज यमुना लिंक नहर की लंबाई कितनी है? तो है 212 किलोमीटर। सतलुज यमुना लिंक नहर की लंबाई कितनी है? तो है 212 किलोमीटर। हरियाणा के ब्रांड अम्बेडकर कौन है? तो वो हैं बाबा रामदेव। इसके बाद है श्रीकंठ जिले के नाम से से जाना जाता है तो वो जाना जाता है कुरुक्षेत्र जिले को। श्रीकंठ जिले के नाम से किसे जाना जाता जाता है तो वो जाना जाता है कुरुक्षेत्र जिले को।
हरियाणा नाम का उल्लेख मिलता है तो मिलता है महापुराण में। हरियाणा नाम का उल्लेख मिलता है तो मिलता है महापुराण में। फजल फजल अली आयोग की रिपोर्ट कब प्रस्तुत की गई थी? तो वो की गई थी उन्नीस सौ छप्पन में। वीडियो कैसी लगी कमेंट करें, लाइक करें और Shiksha Vidhi चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।